पूरा विश्व पचासवां दिन, पचासवें का दिन सेलिब्रेट कर रहा है, तो हम भी वो बातों को ध्यान में लेना चाहते हैं कि हकीकत में पचासवें के दिन, पेंटिकोस्ट के दिन हुआ था क्या। ये कौन सा पचासवां दिन है? जब प्रभु यीशु को इस पृथ्वी पर से स्वर्ग में उठाया गया, तब आखिरी समय जब वे चेलों से मिले, प्रभु यीशु ने अपने चेलों को प्रॉमिस की थी कि मैं आपके लिए एक सहायक, अभी हम थोड़ा और डिटेल में देखेंगे, आपके लिए एक सहायक को भेजूंगा, मतलब पवित्र आत्मा को भेजूंगा। और उसके बाद करीबन पचास दिन तक वे लोग प्रभु की हुजूरी में बैठे, दुआ की, वेट किया, और वो दिन आया पचासवें का दिन। और प्रेरितों के काम दूसरा अध्याय वहां लिखा है, जब पिंतेकुस का दिन आया, पिंतेकुस मतलब पचासवें का दिन, तो वे सब एक जगह इकट्ठे थे और एकाएक आकाश से बड़ी आंधी किसी सनसनाहट का शब्द हुआ और उससे सारा घर जहां वे बैठे थे गूंज गया और उन्हें आग की सी जीभें फटती हुई दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आ ठहरी। चौथी आयत, वे सब पवित्र आत्मा से भर गए और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्थ्य दी, वे अन्य अन्य भाषा बोलने लगे। तो जो प्रॉमिस प्रभु ने, प्रभु यीशु ने दी थी कि मैं पवित्र आत्मा आपके ऊपर भेज दूंगा, वो प्रॉमिस ये पचासवें के दिन पूरी हुई। और ये हिस्ट्री में एक बहुत बड़ा, इतिहास में एक बहुत बड़ा दिन था, क्योंकि अब पवित्र आत्मा के युग का आरंभ हो गया। एक समय था परमेश्वर प्रभु यहोवा बाप वो काम कर रहे थे। एक समय आया अपने बेटे को, प्रभु यीशु को उन्होंने इस संसार में भेट भेजा, और जब प्रभु यीशु का समय पूरा हुआ, उन, उनको बलिदान किया गया। तीसरे दिन वो जी उठे। कई दिनों तक उन्होंने गवाही दी अपने जी उठने की, और आखिर में जब वे स्वर्ग में उठा लिए गए, उन्होंने कहा मैं मेरे ही जैसा एक सहायक आपके लिए भेजूंगा, पवित्र आत्मा, मेरी आत्मा आपके साथ रहेगी, मैं अनाथ नहीं छोड़ने वाला आपको, मैं स्वर्ग में जा रहा हूं, बस मेरे ही जैसी मेरी आत्मा मैं आपके लिए भेज दूंगा। और वो प्रॉमिस ये पचासवें के दिन पूरी हुई थी। परमेश्वर ने स्वर्ग से उनकी आत्मा को मनुष्य जाति के ऊपर, खास उन लोगों के ऊपर जो उनके ऊपर विश्वास करते हैं, उंडेल दिया। और परमेश्वर के दास चेले दुआ कर रहे थे इतने दिनों तक, वेट कर रहे थे, भूखे थे कि कब वो प्रॉमिस पूरी हो। वो प्रॉमिस पचासवें के दिन पूरी हुई और यहाँ पर लिखा है वे पवित्र आत्मा से भर गए। और वो दिन से आज तक का जो युग है, समय है, वो पवित्र आत्मा का है। और पवित्र आत्मा के विषय में कुछ बातें हम आपको बताना चाहते हैं। आप में से कुछ लोगों ने होप अल्फा कोर्स में सीखी होगी, कुछ लोगों का बाष्पीभवन हो गया होगा, कुछ बातें याद होगी, कुछ कुछ नहीं जानते, लेकिन हम सब मिलकर थोड़ी बातें आज सीखना चाहते हैं। बहुत बड़ा विषय है और प्रभु के दास काफ़ी बातें आपको ऑलरेडी होप अल्फा कोर्स में सिखा चुके हैं, लेकिन आज के इस विशेष दिन पर हम पवित्र आत्मा के विषय में कुछ बातें सीखना चाहते हैं। यहाँ से जब पवित्र आत्मा प्रभु के चेलों के ऊपर उतर आया, उनका पूरा जीवन बदल गया। हालेलुया। वो ही चेले जो डरपोक थे, खासकर पतरस, वहां पतरस के विषय में वचन में लिखा है, जब प्रभु यीशु को क्रूस पर चढ़ाया जा रहा था तो किसी ने पतरस की ओर देखकर कहा, तू भी उसके साथ था ना? तो उसने ना तो बोली ही कि नहीं मैं उनको नहीं जानता, लेकिन वचन में ऐसा लिखा है वो उससे शाप देने लगा। यहां तक पतरस डरा हुआ था कहीं यीशु के साथ साथ उसे भी कोई सूली पर ना चढ़ा दे। डरपोक था पतरस। सब चेले एक बंद रूम में अपने आप को काफी समय से बंद किए हुए थे, डरे हुए थे दुनिया से, संसार से। लेकिन जब पवित्र आत्मा उतर आए, पवित्र आत्मा ने उनको नई सामर्थ प्रदान की। हालेलुया। उनके बंधनों को तोड़ा गया, वो डर के बंधन, वो कमजोरी के बंधन, हर एक बंधनों को तोड़ा गया और जैसे एक नए ही नए ही व्यक्ति वे बन गए। और यही पतरस जब पवित्र आत्मा उतर आया, सब वचन हम नहीं पढ़ेंगे, शॉर्ट पीरियड में हम आज का जो समय है, वचन है, वो सीखना चाहते हैं। जब पवित्र आत्मा उतर आए, यही पतरस जो डर रहा था लोगों के बीच यीशु को स्वीकार करने से, वो ही भरी भीड़ में कई लोग वहां पर थे, उनके सामने खड़ा होकर प्रीच करने लगा। हालेलुया। प्रचार करने लगा कि जो यीशु को आपने क्रूस पर जड़ाया वो जिंदा हुआ है, और वो ही वही यीशु ने उनकी आत्मा को आज उंडेल दिया है। हालेलुया। वो दिन से अद्भुत काम शुरू हो गए। परमेश्वर अपने दासों के द्वारा चिन्ह, चमत्कार, चंगाई के काम करने लगे। जब प्रभु के दासों की परछाई भी गिरती थी लोगों पर, वे चंगे हो जाते थे। उन्होंने यूज किए हुए रुमाल उनके ऊपर गिर जाते थे, वो खड़े हो जाते थे खटिया से। हालेलुया। ये सब कौन कर रहा था?
वो जो उनके अंदर था, पवित्र आत्मा। हालेलुया। प्यारो, पवित्र आत्मा आपके जीवन में बहुत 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 कुछ कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम उनके विषय में नहीं जानते, हम नहीं जानते कि वो क्या-क्या मेरे जीवन में कर सकते, हम अंधेरे में रहते हैं, हम कमजोरी में रहते हैं प्यारो। हम जो विजय को देखना चाहते वो नहीं देख पाते प्यारो। हम परमेश्वर के दास होने के नाते जरूर ये कहेंगे, मैं और हम जो भी है वो पवित्र आत्मा का काम है प्यारो। हम जो भी है वो सिर्फ पवित्र आत्मा का अनॉइंटिंग है, अभिषेक है। वो अभिषेक निकाल दो, हम भी आम इंसान हैं, हम कुछ नहीं है, एक पत्ता भी नहीं हिलेगा। लेकिन क्योंकि प्रभु ने अभिषेक किया है उसकी आत्मा के द्वारा, आप जैसे लोगों की मदद के लिए, सेवकाई के लिए अद्भुत काम शुरुआत से परमेश्वर कर रहे हैं। हालेलुया। प्यारो, जो भी काम हमने देखे हैं, अद्भुत काम, वो परमेश्वर की आत्मा का कार्य है। मैं खुद अगर मेरी बात बताऊं तो मैं जब पवित्र आत्मा मेरे जीवन में नहीं आए थे, मैं चर्च में तो जा ही रहा था, लेकिन पवित्र आत्मा क्योंकि मेरे जीवन में नहीं थे। एक बार मुझे याद है, चर्च में जब मैं बैठ-, बैठा था, मैं हाथ हिलाते जाता था, ना ही बाइबल ना ही, अ, जो गानों का, गानों की बुक रहती थी वो ले जाता था, कुछ नहीं ले जा, जाकर बैठ गया था। और बाजू में एक आंटी जी बैठे थे, उनको मुझ पर दया आ गई। उन्होंने सोचा ये इस जवान के जीवन में काम होना चाहिए आज। उन्होंने वो समय की जो गानों की किताब थी मेरे आगे रखी और बोला चलो गाओ। <laughs> मेरा पसीना छूट गया। <laughs> मैंने बोला मैं नहीं गा पाऊंगा, मैंने मना कर दिया था। मैंने बोला मैं नहीं गाऊंगा। और उन्होंने बेचारों ने, बेचारे आंटी ने वो बुक वापस ले ली। लेकिन आज वो ही परमेश्वर उसकी आराधना के लिए इस्तेमाल कर रहा है। हालेलुया। जब शुरू शुरू में प्रभु की सेवकाई में आया, सबसे पहला मैसेज मुझे आज भी याद है, एक छोटी सी झोंपड़ी में चार लोगों के बीच में मैंने दिया था। और उसके लिए मैंने पूरा दिन फास्टिंग किया था। और जब मैं वचन की शुरुआत करी, पता ही नहीं, नहीं चला क्या बोलूं ना बोलूं। और पूरे दिन की तैयारी, पूरा दिन उपवास के साथ तैयारी करने के बावजूद पूरा मैसेज सिर्फ पाँच सात मिनट में निपट गया था।
पाँच सात मिनट में वचन बोलकर मैंने परमेश्वर के दास को सौंप दिया कि मैं नहीं जानता था मुझे आधार वचन की सेवकाई के लिए प्रभु की आत्मा के ऊपर रखना है, लेकिन वो समय से और ऐसे कई अनुभव से प्रभु की आत्मा ने मुझसे बात की, तुम मेरे ऊपर आधार रखते रहे, ज्ञान तैयारियों के ऊपर नहीं। और फिर प्रभु अनुग्रह देते गया प्रचार के लिए, प्रभु का वचन फैलाने के लिए। हालेलुया। प्यारो, कमजोरियां थी, कमी थी, घटी थी। अगर वो ही क्रिस्टोफर को यहाँ खड़ा कर दिया गया होता जो आज से बीस बाईस साल पहले था, तो एक शब्द नहीं बोलता, एक गाना गाना तो दूर, हाथ या माइक भी हाथ में नहीं लेता। जो भी बदलाव आया है वो पवित्र आत्मा ने काम किया है अंदर। हालेलुया। और वो ही पवित्र आत्मा आपके जीवन में बहुत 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 कुछ कर सकते हैं। वो न सिर्फ आत्मिक बातों में आपकी मदद करेंगे, आपके पारिवारिक जीवन को कैसे अच्छा बनाया जाए उसमें भी आपकी सहायता करेंगे। आपकी जॉब में आप आउटस्टैंड कैसे कर पाओ, सबसे बढ़कर चढ़ चढ़कर आप कैसे उभर आओ, उसमें भी आपकी सहायता करेंगे। आपकी बिजनेस में भी वो आपकी अगुवाई देंगे। प्यारो, हर बातों में आप कोई पाप के साथ स्ट्रगल कर रहे हो, पवित्र आत्मा आपकी सहायता करेंगे। वचन पढ़ते हो समझ में नहीं आता, वो आपकी सहायता करेंगे। हर एक बातों के लिए पवित्र आत्मा आपके मेरे साथ है। तो हकीकत में पवित्र आत्मा है कौन? पवित्र आत्मा ये शब्द हमने जरूर सुना है प्यारो, लेकिन है कौन? प्रभु यीशु को हम जानते हैं, काफी कुछ बातें लिखी है, लेकिन पवित्र आत्मा कौन है? क्या कोई वो शक्ति है? क्योंकि जब वे आते हैं तब सामर्थ पाते हैं, वे जब आते हैं तब हम अद्भुत काम देखते हैं। तो क्या वो शक्ति है? वो क्या कोई ऐसी चीज है जिसको मुझे पाना है, जिससे मुझे भरना है? नहीं प्यारो, वो चीज या शक्ति नहीं है, वो खुद परमेश्वर है। हम ट्रायून गॉड में बिलीव करते हैं, त्रिएक परमेश्वर। बोले त्रिएक परमेश्वर। ये बातें सीखनी जरूरी है प्यारो, है ना? आप किसके ऊपर आधार रखते हो? कौन आपका परमेश्वर? आपका परमेश्वर, मेरा परमेश्वर त्रिएक परमेश्वर है। मतलब एक परमेश्वर लेकिन तीन अलग अलग व्यक्ति। एक है प्रभु यहोवा, एक है प्रभु यीशु, और वैसे ही तीसरे परमेश्वर, तीसरे व्यक्ति परमेश्वर के पूरे व्यक्तित्व में वो है पवित्र आत्मा। तो हम बोलेंगे भाई मैं क्या तीन परमेश्वर की आराधना करता हूं? ना। ये बुक कितनी है बाइबल? आप ये मान लो एक किताब है, ये कितनी किताब है?
एक है। लेकिन ये किताब में आप देखो तो हाइट है, जाड़ाई है, चौड़ाई है, सब है। आप सनलाइट देखिए, सनलाइट उसमें कितनी लाइट होती है, अलग-अलग प्रकार की कई सारी लाइट होती है। हम बोलते हैं બહુ બધી લાઇટો આવે છે, हम बोलते हैं सूर्य प्रकाश आया, प्रकाश है अंदर बहुत सारी अलग-अलग लाइट, अलग-अलग वेव्स, लेकिन बोलते हैं सूर्य का किरण आया। वैसे ही परमेश्वर तीन अलग-अलग व्यक्ति है, लेकिन मिलकर एक ही खुदा है। आमीन। हम एक खुदा को मानते हैं, एक खुदा में मानते हैं, लेकिन वो तीन अलग-अलग व्यक्ति है। तो पवित्र आत्मा भी खुद, जैसे परमेश्वर यहोवा बाप परमेश्वर है, प्रभु यीशु परमेश्वर है, वैसे भी प-, पवित्र आत्मा भी परमेश्वर है। जब अनन्याह के विषय में आप अगर पढ़िए, आप वचन से प्लीज निकालिएगा, प्रेरितों के काम चौथा अध्याय और उसकी तीसरी आयत से हम पढ़े। प्रेरितों के काम चौथा अध्याय और तीसरी आयत, ओके सॉरी, पांचवा अध्याय तीसरी आयत, प्रेरितों के काम पांचवा अध्याय और तीसरी आयत। पतरस ने कहा, हनन्याह, शैतान ने तेरे मन में यह बात क्यों डाली? जब हनन्याह झूठ बोलता है तब पतरस उससे कहता है, पतरस ने कहा, हे हनन्याह, शैतान ने तेरे मन में यह बात क्यों डाली कि तू पवित्र आत्मा से झूठ बोले? पहली बात क्या कहा? तूने किससे झूठ बोला है? पवित्र आत्मा से। और भूमि के दाम में से कुछ रख छोड़े, जब तक वह तेरे पास रही क्या तेरी न थी? और जब बिक गई तो क्या तेरे वश में न थी? तूने यह बात अपने मन में क्यों विचारी? तूने मनुष्य से नहीं लेकिन परमेश्वर से झूठ बोला है। पवित्र आत्मा को झूठ बोलना मतलब परमेश्वर से झूठ बोलना। उसका मतलब ये हुआ पवित्र आत्मा कौन है? परमेश्वर है। पवित्र आत्मा कोई सिर्फ शक्ति नहीं है, कोई चीज नहीं है, है ना, वो खुद परमेश्वर है। प्यारो, आप जब पवित्र आत्मा के विषय में सोचो तो सिर्फ सामर्थ के विषय में मत सोचिए, कि सिर्फ शक्ति के विषय में मत सोचिए, वो परमेश्वर है। हालेलुया। और वो परमेश्वर होने के साथ साथ वो सिर्फ शक्ति नहीं लेकिन व्यक्ति है, जैसे यीशु मसीह थे, है ना।
जैसे परमेश्वर यहोवा बाप है, वैसे ही पवित्र आत्मा भी है। रो, रोमियो आठ और सत्ताईस में लिखा है, आइए हम पढ़ते हैं। रोमियो उसका आठवां अध्याय उसकी सत्ताईसवीं आयत, रोमी आठ और ट्वेंटी सेवन वचन में लिखा है, और मनों का जांचने वाला जानता है कि आत्मा की मनसा क्या है। आत्मा की मनसा मतलब इच्छा क्या है। शक्ति को इच्छा होती है? होती है शक्ति को, बिजली को इच्छा होगी? नहीं होगी। इच्छा किसके पास होती है? व्यक्ति के पास। मैं और आप व्यक्ति है तो हमारी इच्छा होगी, है ना। पवित्र आत्मा क्योंकि व्यक्ति है, उन उनके अंदर भी इच्छा है। प्रेरितों के सब आयत हम नहीं पढ़ेंगे, है ना, समय बचाने के लिए। प्रेरितों के काम सोलह छह और सात में लिखा है, पवित्र आत्मा ने उनको रोका। बोले पवित्र आत्मा ने उनको रोका। व्यक्ति ही रोक सकती है, है ना, शक्ति नहीं रोक सकती। सिर्फ बिजली ले लो, करंट ले लो, वो नहीं रोक सकता, वो रुक जाओ रुक जाओ, व्यक्ति रोक सकती है। प्रेरितों के काम सोलह दस में लिखा है, पवित्र आत्मा ने उनको अनुमति दी। प्रेरितों के काम आठ और ट्वेंटी नाइन में लिखा है, पवित्र आत्मा ने कहा। बोले पवित्र आत्मा ने कहा। व्यक्ति बोल सकती है, है ना, शक्ति नहीं। पवित्र आत्मा ने कहा, वहां लिखा है। रोमियो पंद्रह पंद्रह और तीस में लिखा है, पवित्र आत्मा के प्रेम, व्यक्ति प्रेम कर सकता है, है ना। इफिसियों चार और तीन में लिखा है, पवित्र आत्मा को शोकित मत करिए, दुखी मत करिए। कौन दुखी हो सकता है? जो व्यक्ति है हमारे जैसा पर्सन, वो ही दुखी हो सकता है। तो पवित्र आत्मा पहले हमने आपको बताया परमेश्वर है, क्योंकि हनान्या को जब परमेश्वर के दास कहते तूने झूठ बोला पवित्र आत्मा को, मतलब किसे झूठ बोला? परमेश्वर को झूठ बोला। पवित्र आत्मा खुद परमेश्वर है। और दूसरी बात हमने देखी हो, हम पर, जैसे प्रभु यीशु है, जैसे परमेश्वर यहोवा बाप है, वैसे ही एक व्यक्ति है, शक्ति नहीं है, है ना। पवित्र आत्मा परमेश्वर है और वो व्यक्ति है। आइए हम एक आयत पढ़े, यूहन्ना चौदह और सोलह। यूहन्ना उसका चौदहवां अध्याय और सोलहवीं आयत।
यूहन्ना 14 और 16 में प्रभु का वचन कहता है, प्रभु यीशु ने ये प्रॉमिस दी थी, मैं पिता से विनती करूंगा और वह तुम्हें एक और सहायक देगा कि वह सर्वदा तुम्हारे साथ रहे। हालेलुया। आज पेंटिकोस्ट के दिन, 50वें के दिन हम फिर से आपको याद दिलाना चाहते हैं, पवित्र आत्मा आपके साथ है। हालेलुया। कितने दिनों तक? क्या वो शुरुआत के समय में? क्या वो सिर्फ संडे? यहां पर क्या लिखा है, फिर से पढ़िए, 14 और कौन सी आयत थी? 16। सर्वदा तुम्हारे साथ रहेगा। हालेलुया। प्रभु यीशु ने क्या कहा? मैं पिता से विनती करूंगा और तुम्हें एक और सहायक, एक और मतलब एक ऑलरेडी है, वो कौन थे? प्रभु यीशु। और प्रभु यीशु ने कहा मैं जा रहा हूं, लेकिन मैं दूसरा, एक और मतलब एक तो हूं मैं, लेकिन जब मैं आपसे विदा लेता हूं, मैं आपको अनाथ नहीं छोड़ रहा, मेरे जैसा ही एक और सहायक मैं आपको देने जा रहा हूं। हालेलुया, हालेलुया। प्यारो, प्रभु यीशु जरूर स्वर्ग में गए, लेकिन प्रभु यीशु ने 50वें के दिन उनकी आत्मा को, पवित्र आत्मा को हमारे लिए भेज दिया है और वो हमारे साथ है। यहाँ पर जो शब्द लिखा है एक और, एक्चुअल जो ग्रीक वर्ड है एलोस जो शब्द है उसका मतलब होता है अनदर, लेकिन सेम काइंड, एक समान, है ना। दो शब्द है एक और के लिए ग्रीक में, एक है हिटेरियोस और दूसरा है एलोस। यहां पर जो शब्द इस्तेमाल किया गया है वो है एलोस, मतलब सेम, बोलिए सेम, एक जैसा ही। मैं बोलूं कि मुझे ये मोबाइल है, ऐसा सेम मोबाइल चाहिए। सेम का मतलब क्या हुआ? वो ही कंपनी, वो ही मॉडल, कोई फेर बदल नहीं चाहिए। यीशु ने बोला मैं मेरे जैसा सेम टू सेम एक सहायक आपके लिए भेज दूंगा। हालेलुया। जैसे प्रभु यीशु दयालु थे वैसे ही पवित्र आत्मा दयालु है। जैसे प्रभु यीशु सामर्थी थे वैसे ही पवित्र आत्मा सामर्थी थे। हम बोलते होंगे कई बार कि मैं भी काश वो समय में होता जब प्रभु यीशु इस दुनिया में थे। प्यारो, आपके साथ सेम प्रभु यीशु ही जैसा उनका आत्मा, पवित्र आत्मा आज आपके साथ है, आपके अंदर है। हालेलुया। कोई डिफरेंस नहीं है, कोई फर्क नहीं है प्यारो। प्रभु यीशु ने कहा मैं मेरे जैसा सेम टू सेम, कोई डिफरेंस नहीं होगा, पवित्र आत्मा आपके लिए भेज दूंगा। और दूसरी यहां चीज लिखी है, मैं पिता से विनती करूंगा और वो तुम्हें एक और क्या देगा? क्या देगा? बोले सहाय। हालेलुया। परमेश्वर खुद आपकी सहायता के लिए आपके साथ है, पवित्र आत्मा के रूप में। आपको मुझे किसी और सहायता की आवश्यकता नहीं है। हालेलुया। लेकिन हम ये बात में, बात में सभान नहीं होते कि खुद परमेश्वर प्रभु यीशु ही जैसी उनकी आत्मा, पवित्र आत्मा मेरे साथ है, मेरी सहायता कर रहे हैं। और वो बात से हम अनजान होते हैं, इसलिए हम सहायता नहीं मांगते, इसलिए हम निराश होते हैं। ये तो ऐसा हुआ कि घर में अनाज के भंडार भरे हैं, लेकिन हमें पता ही नहीं है, हम भूखे रहे, भूखे मर रहे हैं, क्योंकि हमें पता नहीं कि घर में पूरा अनाज का भंडार भरा हुआ है। प्यारो, आपके लिए सहायता का भंडार भरा हुआ है, आपके लिए सहायक ऑलरेडी दे दिया गया है। प्यारो, वो आपके साथ है। अभी हम देखेंगे वचन से, वो आपके साथ है, वो आपके अंदर है। प्यारो, आपकी सहायता करने के लिए वो तत्पर है। जैसे प्रभु यीशु इस संसार में थे, जब वे दुखी लोगों को देखते थे उनका दिल भर आता था। प्यारो, भीड़ को भूखी देखकर चेलों के दिल में कुछ नहीं हुआ, लेकिन प्रभु यीशु का दिल भर आया कि उनको खिलाओ, वो इतने दिन से भूखी है। वो लोगों की सहायता करने के लिए उत्सुक थे। लोगों का दुख दर्द उनसे देखा नहीं जाता था। बस वैसा ही सेम टू सेम पवित्र आत्मा आपको और मेरे, आपको और मुझको दिया गया है आपकी और मेरी सहायता के लिए। हालेलुया। वो आपके और मेरे साथ है, आपके और मेरे अंदर है, लेकिन क्योंकि हम जानते नहीं, हम दुख में सर पर हाथ देकर बैठ जाते हैं, कौन मेरी सहायता करेगा? अरे खुद परमेश्वर आपके साथ है, पवित्र आत्मा आपके साथ है, आपकी सहायता करने के लिए। वो आपका साथी है, सहभागी है, सहायक है। वो छोड़कर नहीं चला जाता। भले आपके फ्रेंड्स छोड़कर चले जाए, आपके रिलेशन में जो भी आपके स्नेही छोड़कर चले जाए, वो सदा के लिए आपके साथ रहने के लिए आया है, छोड़कर जाने के लिए नहीं आया है। जैसे प्रभु यीशु थे, सेम टू सेम पवित्र आत्मा आज मुझे और आपको सहायता करने के लिए हमारे साथ है। हालेलुया। प्यारो, जब उत्पत्ति एक और दो में लिखा है, जब पृथ्वी बेडौल, सब नहीं निकालना, समय बचाना है मैं। जब पृथ्वी बेडौल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल पर अंधियारा था, तब वहां लिखा है परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडला रहा था। हालेलुया। बेडौल थी पृथ्वी, अस्त व्यस्त थी, सुनसान थी, अंधियारा था, लेकिन एक पवित्र आत्मा वहां मंडराना शुरू किया। जब परमेश्वर पिता शब्द बोलते थे, पवित्र आत्मा वहां मंडरा, मंडला रहे थे, मतलब काम कर रहे थे। और वहां मिलकर परमेश्वर पिता ने, पवित्र आत्मा ने, प्रभु यीशु ने सुंदर सृष्टि की रचना की। हालेलुया। वो ही पवित्र आत्मा हमारे बीच है प्यारो। वो ही पवित्र आत्मा हमारे जीवनों को, शायद वो अंधेरे से भरे हो, शुरुआत में जैसे पृथ्वी थी बेडोल हो, सुनसान हो, खाली हो, निराशा से भरे हो, बीमारी से भरे हो, भरे हुए हो, पवित्र आत्मा वो जीवनों में काम करना चाहते हैं। हालेलुया। वो पृथ्वी बेडोल थी, सुनसान थी, अंधियारा था, कुछ नहीं था। वहां पवित्र आत्मा जब कार्यवंतित हुए, कार्य करना उन्होंने शुरू किया, वही पृथ्वी सुंदर बनी। हालेलुया। और आज हर एक विश्वासियों के जीवन में पवित्र आत्मा वो ही काम करना चाहते हैं। आपके जीवनों को वो सुंदर बनाना चाहते हैं। वो आपके साथी है, वो आपके सहायक है। आप अकेले नहीं हो। आपके प्रश्नों में, आपकी तकलीफों में, आपकी हर एक चैलेंजेस में प्यारो, आप अकेले नहीं हो। पवित्र आत्मा एज ए सहायक, हेल्पर आपके लिए पचासवें के दिन भेज दिया गया था। वो आज भी इस दुनिया में, इस संसार में, आपके घर में, आपके जॉब के स्थल में, आप जहां कहीं जाओ आओ, दुनिया के किसी कोने में हो, वो आपके साथ है। प्रभु का दास कहता है, प्रभु मैं तेरी आत्मा से कहां भाग कर जाऊं? मैं समुद्र में जाऊं तो वहां भी है, आकाश में जाऊं तो वहां पर भी है। हालेलुया। कोई परिस्थिति, कोई समस्या, कोई ऐसी जगह नहीं जहां पवित्र आत्मा की मदद आपके तक ना, ना पहुंच पाए प्यारो। कोई जगह नहीं, कोई परिस्थिति नहीं, कोई समय नहीं प्यारो जहां पवित्र आत्मा आप तक नहीं पहुंच पाएगा, क्योंकि वो सामर्थी है जैसे यीशु सामर्थी थे। हालेलुया। आए ताली बजाकर प्रभु को धन्यवाद दे प्यारो। पवित्र आत्मा आपकी क्या मदद कर सकते प्यारो? कुछ एग्जाम्पल बाइबल में दिए गए हैं। पवित्र आत्मा ने कुछ लोगों की जो मदद की उसके निर्गमन इकतीस में लिखा है, प्लीज मत निकालना, हमारे पास इतना समय नहीं है, हमें प्रभु भोज में भी जाना है। निर्गमन इकतीस में लिखा है, बसलेल करके एक व्यक्ति था, उस उसके लिए लिखा, लिखा है, सुन मैं उरी के पुत्र बसलेल को जो हुर का पोता और यहूदा के गोत्र का है नाम लेकर बुलाता हूं, और मैं उसको परमेश्वर की आत्मा से जो बुद्धि, प्रवीणता, ज्ञान, सब प्रकार के कामों की समझ देने वाली आत्मा है, परिपूर्ण करता हूं। हालेलुया। बोलिए, परमेश्वर की आत्मा से बुद्धि, प्रवीणता, ज्ञान और सब कार्यों की समझ किसके द्वारा? परमेश्वर की आत्मा के द्वारा। हालेलुया। आप स्टडी में स्ट्रगल कर रहे हो, कोलोसियों 2 और 3 में, याकूब की पत्री 1 और 5 में प्रभु का वचन कहता है उसके पास ज्ञान का भंडार है और वो पवित्र आत्मा आपके पास है आपको ज्ञान देने के लिए, आपको समझाने के लिए। आपके टीचर समझाएंगे, दिमाग में भले ना उतरे, आप पवित्र आत्मा की सहायता मांगे, वो जब समझाएंगे पूरे पूरा उतर जाएगा। हालेलुया। मैं ट्वेल्थ साइंस में बहुत स्ट्रगल की, टेंथ तक अभ्यास में मैं बहुत ही आगे था। परमेश्वर की दया में वो समय में मैथ्स में मेरे 95 आउट ऑफ 100 आए थे और बहुत ही अच्छा मैं अभ्यास में था। लेकिन ट्वेल्थ के बाद अभ्यास में मैं इतना अच्छा नहीं कर पा रहा था। लेकिन ट्वेल्थ की एग्ज़ाम में मुझे आज भी याद है, मेरा फेल होना तय था, लेकिन मैंने पवित्र आत्मा की सहायता मांगी। पूरा साल ऐसे दोस्त मिले, ऐसे माहौल मिला कि इतना पढ़ाई में ध्यान नहीं रहा, और जहाँ ट्यूशन में जाता था वहाँ इतना कुछ समझ में ही नहीं आता था, तो मन भी नहीं करता था। और वो सर घर पर ढूंढने आते थे, भाई तू क्या कर रहा है, क्योंकि पैसे भरे थे तो उनको भी चिंता थी, भले मुझे नहीं थी, लेकिन वहाँ कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था। लेकिन आखिरी एग्जाम में मैंने, मुझे आज भी याद है, प्रभु से कृपा मांगी, प्रभु मैथ्स कोई भी आखिरी मोमेंट में पढ़कर पास नहीं हो सकता। और वो टाइम दो दो मैथ्स की एग्जाम थी, मैथ्स 1 मैथ्स 2 साइंस में। मैंने कहा प्रभु मैं पढ़कर पास हो पाऊं। आप बिलीव नहीं करोगे, आखिरी मोमेंट, आखिरी कुछ दिनों में मैथ्स मैंने पढ़कर पास करी है, कुछ ही समय के अंदर, कुछ ही समय के अंदर। कि वो है जब आप उसकी सहायता मांगते हो वो आपकी सहायता करता है। हालेलुया। और फिर परमेश्वर और अनुग्रह देते गए। जब मैं बीएससी कर रहा था ज़ूलॉजी में, प्रभु ने इतना अनुग्रह किया था। मैं लास्ट संडे कुछ यूथ से शेयर कर रहा था, जब मैं फिगर ड्रॉ करके प्रोफेसर को बताने जाता था, और बहुत ही जटिल फिगर होती थी, कॉम्प्लिकेटेड, पूरा पाचन तंत्र हमें ड्रॉ करके बताना होता था, वो भी कॉकरोच का, तो वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड ड्राइंग होते थे। लेकिन जब मैं ड्राइंग करके जाता, प्रोफेसर को दिखाता, वो बोलते कहाँ से कॉपी मारी, बैठ बाजू में बैठ, यहाँ ड्रॉ, मेरे सामने बैठ कर ड्रॉ करके बता। और मैं बाजू में बैठकर 5 मिनट में ड्रॉ करके दे देता था, और वो मेरा मुंह देखते थे।
जब प्रभु की आत्मा आपको ज्ञान देती है, लोग चकित हो जाएंगे। हालेलुया। लोग आश्चर्यचकित हो जाएंगे। हालेलुया। आप मांगिए, बज़ेल को पवित्र आत्मा के द्वारा प्रवीणता मिली। बोले प्रवीणता, ज्ञान मिला सब कामों के लिए। बोले सब कामों के लिए। रोटी नहीं बनाने आती, कोई बात नहीं, बनाते जाओ, प्रभु से कहे प्रभु तू ज्ञान दे। भले शुरुआत में इंडिया का या तंजानिया का मैप बने, प्रभु अनुग्रह देगा, आखिर में सुंदर रोटी बनाओगे। आमीन। हम ऐसा मानते भाई पवित्र आत्मा तो बस सेवकाई के लिए नहीं, पवित्र आत्मा आपके डे टू डे लाइफ के लिए, हर रोज के कामों में आपकी मदद के लिए, छोटे छोटे कामों में भी जहां आप स्ट्रगल कर रहे हो, आप कहीं पर जा रहे हो, आपको किसी को कन्विंस करना, आपकी जॉब ऐसे नहीं हो रहा, मांगे पवित्र आत्मा की सहायता, पवित्र आत्मा आपको मदद करेंगे। प्यारो, बॉस ने टारगेट दिया है, नहीं हो रहा, पवित्र आत्मा की सहायता मांगे, पवित्र आत्मा तू बुद्धि दे, वो आपको जॉब में, काम में मदद करेगा। बिजनेस के लिए पवित्र आत्मा की मदद मांगे। अवेलेबल है सहायता प्यारो, आप मांगोगे तो वो देंगे। वो इसीलिए तो यहां पर आए हैं आपकी सहायता करने के लिए। सहायता आपके लिए अवेलेबल है, सिर्फ हमें मांगना। इस बसेल को ज्ञान मिला। ऐसा ही एक व्यक्ति था, न्यायियों 6 और 15 में लिखा है, सिर्फ रेफरेंस ले, लिख लेना, सब नहीं पढ़ेंगे। ये समय में परमेश्वर के लोगों की बहुत ही बुरी दशा थी। शत्रु बार बार आते उनको लूट कर चले जाते और ये लोग देखते रह जाते। इतने कमजोर हो चुके थे, परमेश्वर के लोग थे और दुर्दशा में पड़े हुए थे। लेकिन वहां एक व्यक्ति था, गिदोन, वहां लिखा है उसने प्रभु से कहा, हे प्रभु मेरी विनती सुन, मैं इज़राइल को क्यों कर छुड़ाऊं? प्रभु मैं क्या करूं कि मेरे लोगों को मैं छुड़ा ले आऊं, इतनी खराब हालत है। वो मेहनत करके फसल खड़ी करते थे, वो लोग आकर बर्बाद करके चले जाते थे। कहीं पर वहां लिखा है कहीं पर शांति नहीं थी, लोग बेचैन थे, निराश थे, शत्रु बार बार उनको लुटे ही रखे थे। और ऐसे समय में एक व्यक्ति गिदोन ये निराशा के समय में प्रभु से कहता है, प्रभु मैं क्या करूं, क्यों कर प्रभु मेरे लोगों को छुड़ाओ, मेरा कुल मनुष्य में सबसे कंगाल है। प्रभु मैं कंगाल हूं, कोई जेब में पैसा नहीं है, खाली है जेब। फिर मैं अपने पिता के घराने में सबसे छोटा हूं, मैं छोटा हूं, मेरी जेब खाली है, लेकिन प्रभु मैं चाहता हूं ये शत्रु आकर ये तेरी प्रजा को परेशान कर रहा है, मैं ये प्रजा को छुड़ाना चाहता हूं।
हालेलुया। और वहां लिखा है तब यहोवा का आत्मा गिदोन में समा गया। हालेलुया। यहोवा का आत्मा, पवित्र आत्मा गिदोन के ऊपर उतर आता है और उसने नरसिंगा फूका। पहले रो रहा था, प्रभु मैं क्या करूं, मैं छोटा हूं, जेब खाली है। लेकिन जब पवित्र आत्मा उतर आया, वहां लिखा है उसने नरसिंगा फूका और प्यारो उसने परमेश्वर की आत्मा जब उसके ऊपर उतर आई, वहां लिखा है वह लही तक आ गया कि पलिश्ती उसको देखकर ललकारने लगे। तब यहोवा का आत्मा उस पर बल से उतरा और उस, ये सुलेमान के लिए उसकी रस्सियां, वो नेक्स्ट जो पॉइंट है उसमें हम लेंगे, लेकिन यहां पर जो गिदोन के विषय में लिखा है, वो जब परमेश्वर के लोगों के लिए रो रहा था कि परमेश्वर के लोग खराब अवस्था में है, तब परमेश्वर की आत्मा उसमें समा गई और वो ही गिदोन खड़ा हुआ और उसने प्रभु के लोगों के लिए शत्रु से लड़कर उनके ऊपर विजय हासिल किया। प्यारो, पहले रो रहा था, पहले कह रहा था मैं कंगाल हूं, मेरा, मेरे बाप के घर में सबसे छोटा हूं, जेब खाली है, कुछ नहीं है प्रभु। वैसे ही सिम-, सिमसोन के विषय में लिखा है वो रस्सियों से बंधा हुआ था, लेकिन प्रभु का आत्मा उस पर उतरा और उसकी बाहों की रस्सियां आग के जले हुए सन के समान हो गई और उसके हाथों के बंधन मानो गलकर टूट पड़े। हालेलुया। एक गिदोन जो लोगों के लिए रो रहा है, बार बार शत्रु से वो लोगों को लूटा जा रहा था, सब निसहाय थे, लेकिन गिदोन ने मांगा प्रभु मैं क्या करूं, कैसे छुड़ाऊं। एक सिमसोन जो रस्सियों से बंधा हुआ था वो कहता है प्रभु मैं कैसे छूटूं इस बंधनों से, ये रस्सियों से शत्रु ने मुझे बांध कर रखा है। दोनों समय वहां लिखा है प्रभु का आत्मा उनके ऊपर उतर आया। हालेलुया। और गिदोन को प्रभु ने उठाया, बल दिया। वहां लिखा है उसने नरसिंगा फूका। पहले रोने वाला गिदोन अब नरसिंगा फूकता है, शत्रु के सामने जंग का ऐलान करता है, शत्रु के ऊपर विजयवंत होता है। हालेलुया। और सिमसोन जो रस्सियों से बंधा हुआ था, जब प्रभु की आत्मा उतर आई तब तक कुछ नहीं हुआ था, लेकिन जैसे ही प्रभु की आत्मा उसके ऊपर उतर आई, वहां लिखा है रस्सियां सन के समान जलकर उसके शरीर से टूट पड़ी। Hallelujah, hallelujah. क्या आप निसहाय हो, निराश हो? गिदोन के समान आपकी भी जेब खाली है, कर्जे में हो, आप बोल रहे हो प्रभु से कैसे छूटो प्रभु। सिमसोन के समान कोई रस्सियों से बंधे हुए हो प्यारो, कोई पापों से बंधे हुए हो, कोई तकलीफों से घिरे हुए हो, ये गिदोन के समय में परमेश्वर के लोगों की हालत एकदम बदतर थी। कोई मेहनत, किसी भी प्रकार की मेहनत का उनको फल नहीं दिख रहा था, क्योंकि शत्रु आकर सब कुछ लूट कर बर्बाद करके चला जाता था। आपकी मेहनत का कोई परिणाम नहीं दिख रहा है, आप प्रयत्न कर रहे हो लेकिन फेल हो रहे हो। निराश मत होए प्यारो, प्रभु की आत्मा आपकी सहायता करने के लिए आपके साथ है। वही गिदोन जो रो रहा था, निराश था, कैसे छुड़ाऊं प्रभु, मैं छोटा हूं, जेब खाली है, कंगाल हूं। वही सिमसोन जो जो चिल्ला रहा था, प्रभु रस्सियां बंधी हुई है। उनके ऊपर जब प्रभु की आत्मा उतर आई, प्रभु की आत्मा ने उनको छुड़ाया। न सिर्फ उनको छुड़ाया, न सिर्फ उनको बल दिया, उनके द्वारा पूरे लोग को, उनके लोगों को भी छुड़ा लिया। हालेलुया। आप प्रभु की आत्मा की सामर्थ मांगोगे प्यारो, वो आपको ही न सिर्फ आशीषित करेगा, छुड़ाएगा, मदद करेगा, सहायता करेगा, लेकिन आपके द्वारा आपके परिवार को भी वो छुड़ा लेगा। आमीन। लेकिन गिदोन के समान परमेश्वर की सहायता में मांगनी है प्रभु से। गिदोन ने कहा, क्या कहा प्रभु, क्यों कर मैं छुड़ाऊं, मैं क्या करूं? प्रभु ने कहा तुझे कुछ नहीं करना है, जो करेगी वो मेरी आत्मा करेगी। हालेलुया। गिदोन को सिर्फ खड़ा रहना था। सामसोन ने बहुत ताकत लगा ली, सिमसोन ने, रस्सियां नहीं टूटी थी। फर्क पवित्र आत्मा के आने से खड़ा होता है। वहां तक कुछ नहीं हुआ प्यारो, गिदोन से भी कुछ नहीं, वो तो डर का मारा अंदर अंडरग्राउंड हो गया था प्यारो। सिमसोन पहले बहुत ताकत थी, कुछ नहीं थी, अब ताकत वो उसमें उसमें ताकत होती तो पहले ही रस्सियों को तोड़ डालता। जब पवित्र आत्मा आती है तब फर्क खड़ा होता है। हालेलुया। तब तक कोई फर्क नहीं था गिदोन के जीवन में, ना सिमसोन के जीवन में। प्यारो, अगर आप पवित्र आत्मा को अपने जीवन में सहायता करने के लिए अनुमति नहीं दे रहे, वो आपके जीवन में बहुत कुछ कर सकती है, वो आशीषों को आप गवा रहे हो, आप अपना आप नहीं कर पाओगे प्यारों। करते रहे जितनी स्ट्रगल करनी है। अपने बल से सिमसोन रस्सियों को तोड़ नहीं पाया। हाँ, वो ताकतवर था, लेकिन ताकत काम ने, काम में नहीं आई, फिर भी वो जकड़ा हुआ था रस्सियों से। गिदोन कुछ नहीं कर पाया। आपको और मुझे पवित्र आत्मा की सहायता की जरूरत है प्यारो। जब आप उसको कहोगे प्रभु मुझे तेरी आत्मा की सहायता की जरूरत है, मुझे तेरी आत्मा की मदद की जरूरत है, यहां पर लिखा है पवित्र आत्मा गिदोन में समा गया। हालेलुया। सिमसोन के लिए लिखा है यहोवा का आत्मा उस पर उतर आया, बल से उतर आया।
आनंद की बात यह है, पुराने नियम में सिर्फ पर्टिकुलर कोई काम के टास्क के लिए कुछ समय के लिए ही पवित्र आत्मा कुछ व्यक्तियों के ऊपर उतर आता था, फिर उनको छोड़कर चले जाते थे। लेकिन अब नए नियम में क्योंकि यीशु ने हमारे लिए बलिदान दिया, अब पवित्र आत्मा सदा के लिए हमारे साथ है। हालेलुया। वो लोग कुछ कुछ समय के लिए पवित्र आत्मा की मदद पाते थे और इतने गजब के काम होते थे। हमारे पास तो पवित्र आत्मा चौबीसों घंटे है, हर समय हमारी मदद करने के लिए वो हाजिर है। हालेलुया। लेकिन जरूरत है कि हम उससे कहें कि वो हमारे जीवन में काम करे। वो प्यारो आपके जीवनों में काम करना चाहता है। ओके, तो पवित्र आत्मा, बस दो बातें मैं ले पाया, समय पूरा हो गया है, पूरा मैसेज मैं स्किप कर रहा हूं और आखिरी दो बातें मैं आपको बताकर पूरा करूंगा। पवित्र आत्मा मेरा सहायक है। पवित्र आत्मा ने गिदोन को सहायता की, पवित्र आत्मा ने सिमसोन को सहायता की। पवित्र आत्मा की सहायता पाने के लिए मैं क्या करूं, कौन सी तपस्या करूं? प्रभु ने अपने लोगों के लिए वचन दिया है, कैसे मुझे पवित्र आत्मा की मदद मिल सके, क्या करना पड़ेगा। यूहन्ना अध्याय सात और उनचालीस, थर्टी नाइन में लिखा है, उसने यह वचन उस आत्मा के विषय कहा जिसे उस पर विश्वास करने वाले पाने पर थे। बोले विश्वास करने वाले पाने पर थे। कौन पाने पर थे पवित्र आत्मा को? बोले विश्वास करने वाले। मैं कैसे पवित्र आत्मा को पालूं? आप जब यीशु मसीह पर विश्वास करते हो वो आपके जीवन में ऑलरेडी आ जाते हैं। हालेलुया। गलातियों तीन और चौदह में लिखा है, यह इसलिए हुआ कि इब्राहिम के आसी-, आशीष मसीह यीशु में अन्य जातियों तक, ताकि हम पर, हम तक पहुंचे और हम बोले विश्वास के द्वारा उस आत्मा को प्राप्त करें। हालेलुया। मैं पवित्र आत्मा को कैसे पा सकता हूं? वो सहायता करने के लिए मेरे पास है। बज़ाएल को जैसे ज्ञान दिया, सिमसोन को जैसे बल दिया, गिदोन को उठाकर पूरी प्रजा को छुड़ा लिया, मैं भी चाहता हूं मेरे जीवन में पवित्र आत्मा काम करे। तो कैसे करेंगे पवित्र आत्मा काम? मैं कैसे उनकी मदद पाऊं? अगर प्यारो आपने यीशु पर विश्वास किया है तो आपको कहीं पुकारने की जरूरत नहीं है। पवित्र आत्मा जो दिन से आपने विश्वास किया वो दिन से आपके अंदर है। हालेलुया। प्रभु का वचन कहता है मैं और आप पवित्र आत्मा का मंदिर है। हमने पला-, पढ़ा गलातियों में तीन और चौदह में, विश्वास के द्वारा उस आत्मा को प्राप्त करना है। जब प्रभु यीशु के ऊपर आप विश्वास करते हो, आपके जीवन में पवित्र आत्मा रहने को आता है। जब ये प्रश्न पतरस को पूछा गया था, पतरस ने कहा था, मन फिराओ और तुम में से हर एक अपने पापों की क्षमा के लिए यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा लो, तो तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे। जब हम प्रभु स-, प्रभु के पास जाते, पश्चाताप करते, मन फिराते हैं, तब प्यारो प्रभु अपनी आत्मा को, आत्मा के दान को हमें दे देता है। और उसके बाद हमें अब परमेश्वर की आत्मा से भरपूर रहना जरूरी है। वो पूरी बातों को हमने आपको सिखाया है पहले और फिर कभी सिखाएंगे। लेकिन कैसे मैं पवित्र आत्मा की सहायता पाऊं, कैसे मैं पवित्र आत्मा को पाऊं, तो हमने जैसे बताया, आपको मन फिराना है, पश्चाताप करना है और यीशु मसीह पर विश्वास करना है। जो दिन आप विश्वास करते हो वो ही दिन से पवित्र आत्मा आपके जीवनों में आ जाते रहने के लिए, और उसके बाद पवित्र आत्मा से हमें भरपूर रहना है। स्टेफन जब उसको चुना गया तब वहां लिखा है सिलेक्शन का एक क्राइटेरिया था, एक, एक शर्त थी, और वो थी आत्मा से भरपूर होना चाहिए। तो स्टेफन वो समय पवित्र आत्मा से भरपूर था। पवित्र आत्मा से भरपूर होना मतलब उसका पूरा नियंत्रण हमारे ऊपर होना, है ना। पवित्र आत्मा से भरपूर होना मतलब मेरे शरीर में, जीवन में पूरा पवित्र आत्मा का नियंत्रण है। कोई भी कमरा छिपाया नहीं है पवित्र आत्मा से, सब कुछ उसके अधीन है, है ना। शुरुआत में स्टेफन पवित्र आत्मा से भरपूर ही था, लेकिन जब उसको सताया गया, सभा के आगे खड़ा किया गया, वहां पर फिर से लिखा है उसने पवित्र आत्मा से भरपूर होकर कहा। हालेलुया। बार बार हमें पवित्र आत्मा से भरपूर होना, रहना जरूरी है। वो जरूर हमारे जीवन में आ गए, लेकिन हमने हमारे जीवन के पूरा, हमारे जीवन का पूरा अधिकार, नियंत्रण, अंकुश क्या पवित्र आत्मा को दे रखा है? या कोई कमरा अभी भी छिपाया हुआ है? ग्लास भरपूर है कैसे कह सकते हैं जब पानी उससे छलके? कहीं पर भी थोड़ा सा भी बचना नहीं चाहिए। पवित्र आत्मा को आप जब पूरी जगह आपके जीवन में दोगे तब वो अद्भुत काम आपके जीवनों में करेंगे।
कहीं पर छोटी सी जगह, छोटा कमरा अगर आपने पवित्र आत्मा को नहीं दिया, आज कहिए प्रभु आपकी आत्मा की सहायता मेरे लिए अवेलेबल है, लेकिन मैंने कोई कमरा अभी भी उनसे छिपाया है। जीवन का कोई ऐसा भाग है, जीवन में कोई ऐसी बात है जो मैंने पवित्र आत्मा से छिपा कर रखी है, पूरा अधिकार उनको नहीं दिया। अभी भी मेरा प्याला भरपूर नहीं हुआ पवित्र आत्मा से, अभी भी कहीं पर खाली है। कुछ पवित्र आत्मा को अधिकार दिया, कुछ दुनिया को, दुनिया की बातों को, दुनिया के पाप को, कहीं पर मेरी इच्छा को, मेरे ख्वाब को। क्योंकि हम पवित्र आत्मा को पूरा अधिकार नहीं देते, उससे भरपूर नहीं है, वो पूरी रीति से हमारे जीवन में काम नहीं करता। गिदोन में पूरा समा गया था पवित्र आत्मा। आज पवित्र आत्मा से कहिए प्रभु तू मुझ में समा जा, पूरा नियंत्रण ले ले, भरपूर हो जाओ तुझसे, मेरे जीवन का कोई कोना, कोई जगह ऐसी बाकी न रहे जहां पवित्र आत्मा तुझे मैं स्थान न दूं। अगर वो आपकी प्रार्थना है, वही काम जो बज़ेल के लिए किए, गिदोन के लिए किए, सिमसोन के लिए किए, वही काम पवित्र आत्मा आपके सहायक बनकर आपके जीवन में जरूर कर सकते हैं। आइए हमारी आंखों को बंद कर अपने स्थान पर प्यारो खड़े हो जाए और आखिरी दुआ में हम जाना चाहते हैं। आइए आखिरी दुआ में जाए और प्रभु से कहे, प्रभु धन्यवाद आज के इस पचासवें के दिन के लिए। आज के इस दिन को पवित्र आत्मा को मेरे लिए भेजा गया, वो सहायक बनकर मेरे साथ है। यीशु जैसा ही सेम टू सेम, वैसा ही प्रेमी, वैसा ही दयालु, वैसा ही सामर्थी, वैसा ही अनुग्रहकारी पवित्र आत्मा हमारे बीच है, हमारे साथ है। लेकिन क्या प्यारो हमने उससे काम करने के लिए पूरी अनुमति दे रखी है, अधिकार दे रखा है? या कई बार हम पवित्र आत्मा को कोई कोने में बिठाए रखते हैं, जीवन का बाकी का क्षेत्र, जीवन के बाकी के हिस्सों में हमने शैतान को स्थान दे रखा है, पूरी रीति से पवित्र आत्मा को अधिकार नहीं दिया। और इसलिए पवित्र आत्मा इतने सामर्थी परमेश्वर हमारे साथ होने के बावजूद भी हम खराब अवस्था में प्यारों। आपका प्याला अगर पवित्र आत्मा से भरपूर नहीं है, सिर्फ आधी जगह पवित्र आत्मा को दी है और आधी दुनिया को, संसार को, आपकी खुद की इच्छा और ख्वाब को, तो आप जैसे काम पवित्र आत्मा के अपने जीवन में देखना चाहते हो वो नहीं देख पाओगे।
वो इसीलिए हमारे बीच आया प्यारो कि हमारा सहायक बने। बजाइल को उसने ज्ञान दिया, प्रवीणता दी। वो आपको एक्सीलेंट बनाना चाहता है आपकी जॉब में, अभ्यास में, बिजनेस में, लेकिन क्योंकि हम उसको पूरी जगह नहीं देते, अभी हम हमारी इच्छाओं के अनुसार हमें जो बात आए वो करते रहते हैं। हमारा प्याला पूरा भरपूर नहीं है पवित्र आत्मा से, अभी भी खाली है। अभी भी आधी जगह पवित्र आत्मा को दे रखी है, आधी जगह दुनिया को, दुनिया के पाप, हमारी इच्छा को, हमारे ख्वाब को, इसलिए वो काम नहीं कर पा रहा प्यारो। गिदोन में जब प्रभु का आत्मा समा गया, वही रोने धोने वाला गिदोन नरसिंगा फूक कर शत्रु के सामने लड़ने चला गया। दुर्दशा में पड़े हुए अपने लोगों को, कंगाल अवस्था में पड़े हुए अपने लोगों को आजाद किया। आप पवित्र आत्मा से भरपूर होकर प्यारो, शैतान जो आपको बर्बाद कर रहा है, लूट रहा है, कंगाल अवस्था में रखे हुए हैं, उसके ऊपर विजय पा सकते हो प्यारो। सिमसोन के ऊपर जब प्रभु की आत्मा उतर आई, उसने बल पाया। जो रस्सियों को वो खुद नहीं तोड़ पा रहा था, वो सन के समान जलकर निकल गई उसके शरीर से। जब पवित्र आत्मा की सामर्थ को आप अपने जी, जी, जीवनों में काम करने की पूरी अनुमति दोगे प्यारो, कोई बंधन ऐसे नहीं है जो आपके जीवनों में टिक पाए प्यारो। कोई शैतान के काम ऐसे नहीं जो आपके जीवन में टिक पाए, क्योंकि हमने पूरा अधिकार, पूरा स्थान पवित्र आत्मा को नहीं दिया। इसलिए सहायक हमारे साथ होने के बावजूद हम निसहाय है। बल देने वाला हमारे पास होने के बावजूद हम कमजोर है। हाथों को उठाए और कहे प्रभु से, प्रभु तू मुझे क्षमा कर, जहां कहीं भी पवित्र आत्मा मैंने पूरा स्थान तुझे न दिया हो तो मुझे माफ कर। अगर आपने प्रभु यीशु के ऊपर विश्वास नहीं किया, आप उसके बेटे बेटी नहीं बने, तो पवित्र आत्मा आपके जीवन में नहीं है। आज आप कह सकते हो, यीशु तुम मेरे पापों की क्षमा दे, प्रभु यीशु मेरे जीवन में आ। यीशु के ऊपर अपना विश्वास जब जाहिर करोगे, वो ही दिन से पवित्र आत्मा आपके जीवन में आएगा। और उसके बाद जरूरी है आप पूरा स्थान उसको दो, आप उससे भरपूर रहो। पवित्र आत्मा को अपने जीवन से मत निकालिए, पवित्र आत्मा को दुखी मत करिए उसके अनसुनी करके। कहिए प्रभु से, प्रभु मैं चाहता हूं कि मैं मेरे जीवन में पूरा अधिकार तुझको दे रखो, मेरे जीवन का कोई क्षेत्र खाली ना रहे पवित्र आत्मा तेरे बिन, मेरे जीवन का कोई क्षेत्र खाली ना रहे प्रभु तेरी उपस्थिति के बिना। मैं हमेशा तुझसे भरपूर रहना चाहता हूं प्रभु, तू ये अनुग्रह मुझ पर होने दे पवित्र आत्मा कि मैं हमेशा तुझसे भरपूर रहूं। अगर ये आपकी दुआ है प्यारो, अपने हाथों को उठाकर आप कह सकते हो, एक मन में आस है, अभिषेक की प्यास है, मुझे, हाँ मुझे पवित्र आत्मा हम यहाँ तेरा स्वागत करते हैं। छूले, हाँ छूले। वो सहायक बनकर आपके जीवनों में काम करना चाहता है प्यारो। लेकिन उनका स्वागत करिए, अधिकार दीजिए। जीवन के उन क्षेत्रों में जहां उसकी अनसुनी की है, कहिए पवित्र आत्मा आपसे मैं तेरी सुनूंगा, तुझे मैं स्थान दूंगा। वो बहुत कुछ कर सकता है प्यारो आपके जीवन में, वो बहुत कुछ कर सकता है आपके जीवनों में, पूरा जीवन बदल कर रख देगा। जब पवित्र आत्मा चेलों के ऊपर आया, पूरा जीवन बदल गया। वो बहुत कुछ आपके लिए कर सकता है। एक निष्फल जॉब करने वाले व्यक्ति को सफल जॉब करने वाला, जॉब में एक्सीलेंसी प्राप्त करने वाला व्यक्ति वो बना सकता है। एक अभ्यास में, अभ्यास में निष्फलता पाने वाले व्यक्ति को वो अभ्यास में अव्वल बना सकता है प्यारो। एक निष्फल बिजनेसमैन को एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बना सकता है। एक असफल गृहिणी को, ताना खाने वाली गृहिणी को एक सफल और मान सम्मान पाने वाली गृहिणी वो बना सकता है प्यारो। वो आपके रोजिंदे काम में, हर रोज के काम में आपके साथ है, आपकी मदद करने के लिए। कहिए पवित्र आत्मा मुझे तेरी जरूरत है, तू मुझे मदद कर प्रभु। अधिकार दोगे तब वो मदद करेगा। हम कोने में बिठाए रखेंगे तो कहां से वो मदद करेगा। थोड़ा बहुत अधिकार दिया, जीवन के थोड़े रूम खोले और बाकी के रूम में ताला लगा कर रखा है। कहे प्रभु से पूरा अधिकार तुझे दे, दे रहा हूं। एक मन में आस है, अभिषेक की प्यास है, मुझे, हाँ मुझे पवित्र आत्मा हम यहाँ तेरा स्वागत। हर रूम में, जीवन के हर क्षेत्र में स्वागत करिए। छुले, हाँ छुले, न तो बल से न शक्ति से, पर तेरी रूह से हो, तेरी रूह से सुनता रहूं, तेरी रूह से जय मैं पाऊं, तेरी रूह से सुनता रहूं, तेरी रूह से जय मैं पाऊं। रूह पाक मेरा साथी सहभागी, सलाहकार बनकर रहता। मैं जहां भी सोचूं तू वहां, नियंत्रक बनकर रहता। मुझे तेरी जरूरत है, मुझे तेरी जरूरत है। कहिए मुंह खोलकर, मुझे तेरी, मुझे तेरी जरूरत। हाथों को उठाकर कहे मुझे तेरी जरूरत है, मुझे तेरी जरूरत, तेरे बिन मैं कुछ नहीं पवित्र आत्मा, मुझे तेरी जरूरत है, मुझे तेरी जरूरत है। ना तो बल से, ना तो बल से, ना शक्ति से, पर तेरी रूह से हो, तेरी रूह से सुनता रहूं, तेरी रूह से जय मैं पाऊं, तेरी रूह से सुनता रहूं, यीशु तेरी रूह से जय मैं पाऊं। रिबारी अंदर लबशोरियो कोतोरो लोपोरे, तेरी रूह से हमें प्रभु तेरी रूह की जरूरत है, तेरी आत्मा की जरूरत है प्रभु। पवित्र आत्मा के बगैर हम कुछ नहीं, पवित्र आत्मा के बगैर हम खाली है, बेडौल है। हमारा जीवन अस्त व्यस्त ही रह जाएगा, हमारा जीवन बिगड़ा हुआ ही रह जाएगा। प्रभु हमें क्षमा करिए, तेरी आत्मा को हमने अधिकार नहीं दिया। हमारे जीवन में कुछ क्षेत्रों तक उन्हें सीमित रखा, कोने में बिठाए रखा, उनकी आवाज को हमने नेग्लेक्ट किया, पवित्र आत्मा की आवाज की हम-, हमने अनसुनी की। हमें क्षमा करिए, हमें माफ करिए प्रभु। लेकिन आज पचासवें के दिन हम हमारे हाथ उठाकर कहते हैं हमें तेरी आत्मा की जरूरत है। जैसे बज़ालेल के ऊपर तेरी आत्मा उतर आई, प्रवीणता प्रदान की, ज्ञान दिया, बुद्धि दिया प्रभु जी। प्रभु जैसे गिदोन पर तेरी आत्मा उतर आई, जो कंगाल अवस्था में पड़ा था, जिसकी जेब खाली थी प्रभु, कुछ नहीं था, डरा हुआ, छिपा हुआ था, उसे शत्रु के सामने लड़ने की ताकत दे दी प्रभु। पूरे लोगों के लिए वो छुटकारे की आशीष लाने वाला बना। सिमसोन।